फूलन देवी की अभी नई नई शादी हुई थी। वह अपनी सास पे और अपने पति पर रौब जमाती रहती थी और दिन भर उनको ताने देती रहती थी। घर का कोई भी काम वह नहीं करती थी। माँ जी, मैं बाजार जा रही हूँ और उसके बाद मैं किट्टी पार्टी में जाऊंगी। घर का जो भी काम है तुम कर लेना। और हाँ सुनो बेटी रीता, बाकी काम तुम कर लेना। तुम तीनों मिलकर घर का सारा काम कर लेना। मैं बाहर जा रही हूँ, किट्टी पार्टी से मैं देर रात तक आऊंगी, मेरा इंतजार मत करना तुम। और जब तक मैं घर वापस आती हूँ मुझे गर्मा गर्म खाना बना हुआ चाहिए। चलो मैं चलती हूँ। इधर फूलन देवी की सास अपने बेटे रघु को कह रही होती है, बेटा रघु, तुम फूलन देवी को कुछ कहते क्यों नहीं है? उसकी आदत दिन प्रतिदिन बिगड़ती जा रही है। देखा तुमने अपनी लापरवाही का नतीजा, वह हमारे सर पर चढ़ के नाचती जा रही है। हमें उससे बात करनी ही होगी। हाँ, हमें उसके जाने से कोई ऐतराज नहीं है, घूमे फिरे, लेकिन ऐसे रोज रोज ये बात गलत होती है। वो घर का कुछ भी काम नहीं करती और तो और वो अपनी बेटी रीता पर भी कोई ध्यान नहीं देती। उसका बेटा रघु चुपचाप सारी बातें सुनता रहता है और मन ही मन सोचता है, हाँ माँ बिल्कुल सही कह रही है, मुझे फूलन देवी से बात करनी ही होगी, लेकिन मैं करूँ तो क्या करूँ, हाय रे। कुछ ही देर में फूलन देवी घर आती है। अरे आज तुम दोनों को क्या क्या काम करना है, और हाँ सब्जी नहीं है, पहले बाजार जाना दोनों, और तुम सब्जी लेके आना रघु, और माँ जी तुम बहुत अच्छे से बनाना, मुझे आज बिरयानी खाने का बहुत ज्यादा मन है, मुझे पता है आप बना लोगी। हाय रे, किट्टी पार्टी से देर रात में आई हूँ, मेरा तो सर दर्द कर रहा है। पहले तुम ऐसा करो, मेरे लिए एक कप चाय बना के लेके आओ, और हाँ मेरी सहेली आने वाली है, उसका भी खाने पीने का बंदोबस्त करो। तभी फूलन देवी की सहेली चंपा उसके घर आती है और वह उसको बताती है, हाय रे फूलन देवी, क्या बताऊँ, हाय रे मैं तो मर गई रे। मेरी सास और ससुर और मेरा पति तीनों मिलकर मुझे बहुत तंग करते हैं। मैं घर का झाड़ू पोछा, खाना बनाना, बर्तन साफ करना, सब कुछ कार्य करती हूँ, लेकिन फिर भी मुझको बुरा ही बोलते रहते और उनमें से कोई भी मेरी मदद के लिए आगे नहीं आता है। मुझको हमेशा बुरा बुरा बोलते हैं। मैं दिन भर काम करती हूँ, थक जाती हूँ, लेकिन मुझ पर कोई भी दया नहीं करता। और फूलन देवी, तू बहुत किस्मत वाली है रे, तेरे बहुत अहोभाग्य है जो तुझको ऐसा पति मिला है और ऐसी सास मिली है रे।
ठीक है तो फूलन देवी, मैं घर चलती हूँ, मुझे बाजार से सारा सामान लेके जाना है और फिर मुझे खाना बनाना है, बर्तन साफ करने हैं, कपड़े धोने हैं, बहुत काम बाकी है। ठीक है, मैं फिर आती हूँ, चलो बाय। उसके बाद फूलन देवी को अपने किए पर बहुत पछतावा होता है। माँ जी, मैंने आप लोगों के साथ बहुत अन्याय किया है, मुझे माफ कर दीजिए, मैं ऐसा नहीं करूँगी आगे से।
कर अपनी सासू के सामने रोने लगती है। उन्हें सब बात बताती है कि उसे उसकी गलती का एहसास हो गया।
बेटा फूलन देवी, देर आए दुरुस्त आए, हमें पता था तुम एक अच्छी लड़की हो, अब तुम्हें अपनी गलती का एहसास हो गया है, बस आगे से ऐसा मत करना, हमें तुमसे कोई शिकायत नहीं है। इस तरह से फूलन देवी की सास फूलन देवी को समझाती रहती है और बताती रहती है कि तुमने जो कुछ भी किया वो अनजाने में किया है, हमें तुमसे कोई भी गिला शिकवा नहीं है, हम तुमको अपनी बेटी मानते हैं और हमेशा बेटी ही मानेंगे और बहुत ही प्यार करेंगे। लेकिन बेटा, तुम्हें अपने कर्तव्य को नहीं भूलना चाहिए, तुम्हें उसका ध्यान रखना चाहिए। हमें बहुत खुशी है कि तुम आगे से ऐसा कुछ नहीं करोगी। हाँ रे फूलन देवी, मुझे बहुत खुशी हो रही है। अरे फूलन देवी, अब भगवान तुम्हें आगे के लिए भी सद्बुद्धि दे और तुम हमेशा ऐसे ही खुश रहो, हम एक परिवार की तरह रहेंगी। सब बहुत खुश हो जाते हैं।
ये सोचकर कि कभी ना कभी गीता को एहसास होगा कि वो जो व्यवहार करती है वो सही नहीं है, हम उसे लाड़ प्यार।
हेलो दोस्तों, मैं हूँ फूलन देवी। मेरा चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें। टन टन।